प्राइमरी में सहायक अध्यापक पत पर नियुक्ती दिये जाने से बाहर किये जाने को लेकर बी-एट प्रशिक्षूओन का विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है। बी-एट दिग्री धारी अभ्यर्थियों ने मंगलवार को प्रयागराज में महापंचायत बुलाई। बालसन चौराहे पर आयोजित महापंचायत में प्रयागराज और आसपास के जिलों से सैक्डों बी-एट दिग्री धारी अभ्यर्थी शामिल हुए। जिसमें B8 प्रशिक्षों ने हाथों में पोस्टर और बैनर लेकर नारेबाजी कर अपनी नाराजगी का इजहार किया B8 प्रशिक्षों ने केंडर की मोधी सरकार से मांग की है कि NCET का अध्यादेश लाकर सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का पालन करते हुए फिर से उन्हें प्राइमरी शिक्षकों की नियुक्ती में शामिल करने के लिए कदम उठाए B8 प्रशिक्षों ने कहा है कि अगर उनकी यह मांग पूरी नहीं होती है तो उग्रा आंदोलन करेंगे आंदोलित B8 डिग्री धारियों ने आरोप लगाया है कि उन्हें BTC अभ्यर्थियों से लड़ाया जा रहा है B8 अभ्यर्थियों ने कहा है कि उनका BTC अभ्यर्थियों से किसी भी प्रकार का कोई संगर्ष नहीं है प्रदर्शन कर रहे B8 कर चुके छात्रों ने रोजगार के लिए पारदर्शी नीती के तहट रिक्त पदों को भरे जाने की मांग की है इसके साथ ही प्राथमिक शिक्षक भरती में B8 को भी शामिल करने की मांग की है देखिए सर हमने NCT 2018 के गजट को देखकर B8 किया हमारे पिता जी ने जमीन बेचकर हमको पढ़ाया तो मेरे सरकार से एक मांग है B8 वांट इन पी आर्टी और यह मैं आपको बता जूँ यह B8 वी टी सी हम लोग भाई भाई है यह हम लोगों को लडाने का काम किया जा रहा है कि बैकेंसी को कैसे लोट लेट किया जाए 2024 के लेक्षन करा लिया जाए और सरकार यह साल में दो बार होता है इसके पहले तीन बार से एक बार एक बार करा रहे हो ताकि दो बार आप कहे हो हम चाहते हैं कि जो बैकेंसी आ रही है पहली बात उसमें बीएट को प्राश्मिक भारती में सामिल किया जाए और यह जो पलटके कहा कि प्रीमबल इस नात अप पर कांस्टूटिविशन तो मैं बताना चाहता हों कि फैसला बदला जा सकता है दिल और लोक सफ़ा के मेंबर राज्पा के मेंबर बिल भील आ सकते हैं उस प्रकार से बदला जा सकता है और क्या कहते हैं तैसमें बिरुजगारी बढ सतार दी गए थी फिर बाद में उनको अंदर किया गया उसी प्रकार बीएड और बीटीसी को क्या कहते हैं बाहर का रास्ता बीएड वालों को दिखाया गया थांक्यू सुनिल के सर्वानी चातनेता इलाबद विश्विद्या ले आज ये प्रोटेस्ट बीएड को प्राइमर लड़कों ने बीएड किया हम लोग गौवर्मेंट कॉले से किये हम सद्धानजली सिंग्नाम मेरा मैंने आगराई उनिवर्सिटी से गौवर्मेंट कॉले से बीएड किया दोहजार उनीसिकी सेशन में और अचानक से दो साल से लिएड वरसेश बीटीसी केस चल रही थी औ लोग परिशाने पीड़ करने वाले कि हम लोग जाएंगे कि जो है कि जो है कि आती है बल्ग में जुनियर में कभी राइमरी में शामिल करना चाहते हैं सब्सक्राइब, चाहते हैं कि बेड़ को गवर्मिंट अध्यादेशला और प्राइमरी में चामिल करें अच्छानक से, हम लोग उसे सीटेट के दो दो बार एक्जाम लिवाये गहे हम लोग 2-2 बार एक्जाम में सीटेट के पास हैं और फिर उसके बाद इस्टेट गवर्मि तो कम से कम पांच लाख लड़के जो है बीड वाले पी आटी में बारे रहांगे जिनका कि एट लिस्ट पूरा भाईश एखत्रे में पांच से साथ पैंतिस से सैथिस करून रूपए उन लोगों ने कमा लिया बीड वालों से लेकिन वह पहले से कोई नोटिफिकेशन नहीं अगर वह एकांगे कशलाते हैं करते हैं और अच्छे नंबर कैसे लाते हैं बीटीसी वालों को लिए ट्रेंड कर सकते हैं जिनको बीटीसी वाले पढ़ाते हैं उन्हें पढ़ा सकते हैं तो पहले की भी पंडिंग में पड़ी हुई है इवेन अभी उनतर हजार जो वैकेंसी ती उसमें भी कुछ शार सब्सक्राइब की गई है वो भी अभी तक कोट में चल रही है अगर बच्चे जो है दस-दस साल तक यहीं कोट का मैटर ही जेलते रहेंगे हम लोग तो दिर दि होने क्या कर दिया कि अचानक से बीसीजिओन आता है कि सुप्रिम कोड से डिसीजियन आता है 11 को कि बी एड्ट बाहर कर दिया गया तो फिर बीएड से इतने टाइम जो है सी टेट crazामी क्यूं लिया इसीट गवर्नमेंट ने और यू की बिहार वालों बार्म स्था सुक्रा महापंचायत में पूर्व आईजी और जन अधिकार सेना के राष्ट्रिय अध्यक्ष अमिताप ठाकुर ने भी पहुंक अपना समर्थन दिया है। वहीं छात्रों की महापंचायत को लेकर बालसन चौराहे पर सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम किये गए थे। छात्रों की महापंचायत होने के बाद पुलिस ने बालसन चौराहे पर स्थित पाक को खाली करा दिया।